जय माता दी। रोग उतारने के लिए और भी बहुत सारे टोटके हैं। गाजर, अनार, मसूर, लाल मिर्च का पाउडर, शलजम, रोली, कुमकुम सात बार उतार कर मंदिर में रख कर के आवें। हनुमान जी मंदिर में मंगलवार को दान करें। जब तक बीमारी नहीं जा रही है, हर मंगलवार को ये काम करते रहें। आटे की गोली का पिंड बनाकर, यानी सवा पाव आटा ले लें या सवा किलो आटा ले लें, उसकी आटे की पूरी लोई बना लें और उस पूरी लोई को पिंड बना करके पीड़ित व्यक्ति यानी जो बीमार व्यक्ति है उसके ऊपर से सात बार उतारकर मछलियों को खिलाना है। यह काम रोजाना सवा महीने तक करना है, यानी इकतालीस दिन तक करना है। एक निश्चित स्थान पर जाकर के ही मछलियों को खिलाना है और निश्चित समय पर ही खिलाना है, तो यह बीमारी धीरे धीरे आपकी समाप्त हो जाएगी। कितनी ही कठिन से कठिन बीमारी हो, वो रोगी को निश्चित तौर से फायदा पहुंचाएगी। घी शक्कर मिलाकर ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र से हवन करें। क्या ग्यारह आहुति दें, इक्कीस आहुति दें, इक्यावन आहुति दें, परंतु ये आपको रोजाना करना है तो भी घर के अंदर सुख शांति और निरोगी काया बनी रहेगी। यदि किसी व्यक्ति को पैरों में तकलीफ है तो ये पैरों में तकलीफ पितृ देते हैं। पितरों की सेवा करें, पितरों के नाम से अन्नदान करें और अमावस्या के दिन करें तो निश्चित तौर से पैरों में जो तकलीफ होती है, चलने फिरने में तकलीफ होती है, उठने में तकलीफ होती है, निश्चित तौर से उसके अंदर आपको फायदा होगा। पूर्णिमा अमावस्या दोनों दिन एक खोपरे के गोले लें, उसको ऊपर से काट करके <coughs> काले तिल, पीली सरसों, लौंग, उड़द, घी, मिश्री, धूप भरकर पूरे घर में से घुमाकर और पीड़ित व्यक्ति के ऊपर से सात बार उतारकर लकड़ी में उसको घर के बाहर जला दें तो निश्चित तौर से बीमारी कम होगी। यह कार्य भी लगातार 21 दिन तक करते रहें। यदि किसी व्यक्ति को बहुत ही ज़्यादा बीमारी हो तो उसको ढाई लौंग लगाकर एक नींबू में ढाई लौंग अवश्य लगाएँ और पीड़ित व्यक्ति के ऊपर से सात बार उतार करके किसी भी तिराहे पर, चौराहे पर फेंक करके आ जाना चाहिए। यह काम सूर्यास्त के बाद करें। बीमार व्यक्ति के ऊपर से सात लौंग और कपूर दोनों को एक साथ सात बार उतारकर रोजाना जलाएं, धीरे धीरे बीमारी कम होने लगेगी। लाल मिर्च पूरी डंठल वाली ले लें, सात सात काली मिर्च ले लें, एक चम्मच राई ले लें, सात लौंग ले लें, रुई की बत्ती सरसों के तेल में डुबो लें और ये सब सामान पीड़ित व्यक्ति यानी बीमार व्यक्ति के ऊपर से सिर से लेके पैर तक सात बार उतारें, रोजाना उतारें और रोजाना इन चीज़ों को घर के बाहर लकड़ी में जला दें। ये पूरी तो बीमारी धीरे धीरे कम होने लगेगी, गोली दवाई लगने लगेगी।
कुत्ते को गुड़ से बनी हुई मीठी रोटी जिसके ऊपर एक चम्मच तेल लगा दें, पीड़ित व्यक्ति के ऊपर से सात बार उतारें और फिर कुत्ते को खिला दें। कुतिया नहीं होना चाहिए तो भी आपकी बीमारी काफ़ी कुछ हद तक कम हो जाएगी। यदि बीमारी और भी हो <coughs> तो कृष्ण पक्ष की अष्टमी को कन्या पूजन करें, नौ कन्याओं का मीठा भोजन कराएँ, उनको यथाशक्ति दक्षिणा दें या उपहार दें। ऐसा भी हर अष्टमी को करने से आपके यहाँ पर धन धान्य में वृद्धि होगी और रोगी, रोग आपके घर में नहीं आएँगे और यदि है तो रोग को उनको रोकने में यह टोटका बहुत काम करता है। तुलादान करें। पीड़ित व्यक्ति का तुलादान, यानी जो बीमार व्यक्ति है, यदि उसकी बीमारी नहीं जा रही हो तो उसका तुलादान करें। तुलादान किसी जौ से या अन्न से करें और बहते पानी में ही डाल दें। विशेष मुहूर्त के समय पे करें या ग्रहण के बाद करें या बसंत पंचमी के दिन करें या अक्षय तृतीया के दिन करें या आंवला नवमी के दिन करें। इन दिनों में जो तुलादान किया जाता है वह कई लाख गुना फायदा करता है। तुलादान करने से बीमारी जड़ से चली जाती है और ऐसी बीमारी जिनका इलाज नहीं हो रहा है तो आपको इलाज करने वाला व्यक्ति आप स्वतः उपलब्ध होने की संभावना रहती है। और यदि घर पूरे परिवार बीमारी से त्रस्त हो, हर घर परिवार के सदस्य को कोई न कोई बीमारी लगी हुई हो, तो श्रीमद् भागवत का मूल पाठ संकल्प लेकर के कराएँ। शुक्ल पक्ष की चतुर्थी से प्रारंभ करें और फिर आखिरी दिन एकादशी के बाद द्वादशी के दिन नारायण बलि की पूजा अवश्य कराएँ।